ओम शांति।
तुम्हें घर बैठे भगवान बाप मिला है तो तुम्हें अपार खुशी में रहना है। विकारों के वश खुशी को दबा नहीं देना है। हमारी खुशी गायब होने के कितने कारण हैं, तो खुशी आने के कितने सारे कारण बताओ। तो अब आप देख लो हमारा पलड़ा कहाँ भारी है। खुशी गायब होती है विकारों के वश आने की, ये तो पता है ना सबको, ये तो मालूम है ना। खुशी गायब और किसी कारण से नहीं होती, कोई ना कोई भूत होता है हावी तो खुशी गायब हो जाती है, और कोई कारण नहीं है खुशी के गायब होने का। कोई ये सोचे इसकी वजह से मेरी खुशी गायब, तो वो भी विकार है। हर एक बात के पीछे विकार ही होगा जब हमारी खुशी चली जाती है। तो विचार जरूर करना। खुशी आने के कितने सारे कारण हैं। डायरेक्ट ऑल माइटी अथॉरिटी आपका है, कितनी बड़ी अथॉरिटी है वो, कितने सारे कारण मिलते हैं आपको खुश रहने के। पर अगर ज़्यादा यही ढूंढते रहेंगे हमारी खुशी गायब हो जाती है, हमारी खुशी चली जाती है, तो वही ढूंढने को, देखने को वही मिलेगा। जैसा नज़रिया वैसा ही सब कुछ नज़र आना है। बाकी खुश होने के बहुत सारे अमृत वेले से लेकर रात्रि तक एक एक बात के लिए Baba ने आपको खुशी का वरदान दिया। खुशी गायब करने वाले भी साथ में बैठे हुए होंगे, माना माया रावण कोई और नहीं, कोई सोचे हाँ ये तो साथ ही बैठे है। माया रावण हमारे अंदर ही ऐसे बैठा हुआ है ना, उसको अभी खत्म तो किया नहीं है, तो वो जागृत हो जाता है, है ना। हर रोज अपने आज मुझे बहुत खुश रहना है, ऐसा नहीं कहना होता, तब उस दिन उदास रहोगे। हाँ ये सच्चाई है। जब आप अपने आप से कहते हो आज मुझे बहुत खुश रहना, आज मुझे अच्छा रहना, आज मुझे मेरे बस आज मुझे कोई फीलिंग नहीं लेनी, आज मेरे को अच्छा रहना है, उसी दिन जास्ती होगा। कारण है आप अपने आप को जबरदस्ती कह रहे हो कि तुझे ऐसा रहना, पर आपका आत्मा का तो स्वरूप ही खुश रहना है। आत्मा को अपने स्वरूप में स्थित कर दो। शांति के लिए क्या कहते हैं Baba? ऐसा नहीं कहना मुझे शांति चाहिए, शांति चाहिए। आत्मा है ही शांत स्वरूप, तो अपने आप को मत कहना कभी। तो ये तो आपने पक्का कर लिया ओम शांति करके।
नहीं? कभी कहते हो शांति चाहिए? ब्राह्मणों को सबसे पहला पाठ तो ये तो पक्का है कि शांति नहीं मांगनी है, तो खुशी भी नहीं मांगनी है। खुशी जाने के कारण माया है, विकारों के वश होना है। ऐसे आत्मा खुश रहती है, लाइट माइट है, खुश है। हल्की जितनी हल्की है उतनी खुश है। हल्कापन जितना होता है ना उतना अच्छा होता है, शरीर का नहीं, आत्मा की बात हो रही। तो तुम्हें घर बैठे भगवान बाप मिला है, ये बात ही अपने आप में कितनी खुशी देती है कि आपको ढूंढना नहीं पड़ा, उन्होंने आपको ढूंढा। आपको अपने आप को नहीं संभालना, उन्होंने आपको संभाला, उन्होंने आपको अपनी गोद में बिठाया। सोचो, हम तो कोई बात हो जाए तो छोड़ के भाग जाते, उन्होंने रास्ते ही बंद कर दी, जाओ कहाँ जाते हो। तो ये भी तो कितने भाग्यशाली है ना, क्यों है नहीं? बस अपने आप में अगर देखना चाहे तो बहुत अच्छी, पर देखने के तरीके हैं कि आप कैसे देखते हो, क्या देखते हो, किस ढंग से देखते हो। आपका देखने का ढंग ही आपको खुशी देगा, नहीं तो आपको खुशी में भी दुखी होने में कोई टाइम नहीं लगेगा, क्योंकि विकारों के वश यही तो होता है, कोई ना कोई भूत आ जाता है और हमारी खुशी को लूट के चला जाता है। तो ये अपने आप से कहना नहीं है मुझे खुश रहना है, आत्मा को अपने स्वरूप में स्थित करो, वो सदा खुशी रहेगी। उसको दुखी होना नहीं आता है, क्योंकि दुख आत्मा का भूषण है ही नहीं। ये रावण की प्रॉपर्टी है दुख देना, आत्मा की नहीं है। तो आत्मा को अपने स्वरूप में स्थित कर दो, बाप से जो प्रॉपर्टी मिली उसके साथ रहो, बस। रावण की सारी प्रॉपर्टियां उसको दे दो, कोई जरूरत नहीं है रखने की। ओके।
ओम शांति।